कि नहीं तो सर हमको कलेंटर बना दो मद्द प्रदेश के जबुआ से एक वीडियो सोसल मीडिया पर बड़ी तेजी से वाइरल हो रहा है इस वीडियो में नोकरी के लिए कुछ चात्र वा चात्राय परदर्सन कर रहे हैं इसी दोरान बैरिकेडिंग के ठीक पीछे खड़ी लड़की चिला कर कहती है नहीं तो सर हमको कलेक्टर बना दो हम बनने के लिए तयार हैं सब की माँगे पूरी कर देंगे वीडियो में लड़की के इतना बोलते ही हसी की आवाजे आने लगती हैं एक बार आप भी सुनिये पूरा वीडियो सुना आपने लड़की कह रही नहीं तो सर हमको कलेक्टर बना दो हम बनने के लिए तयार हैं सब की माँगे पूरी कर देंगे आप नहीं कर पाते तो किस के लिए बनी है असरकार जैसे की हम भीग माँगने के लिए आहां आते हैं हमारे गरीब के लिए तो कुछ वियोंस्ता करो हम इतनी दूर से आते हैं आदिवासी लोग पैसे कितने किराया दे कर आते हैं इस लड़की के वाइरल हो रह रहे वीडियो पर तमाम सोशल मीडिया यूजर्श टिपड़ियां कर रहे हैं कुछ ने इसे आदिवासी सेर्नी कहा तो कई लोग इसे इसका जोहर कह कर परसंसा कर रहे हैं वाइरल हो रहा या वीडियो जाबुआ के कलेक्टर आफिस के बाहर का बताया जा रहा जहां या छात्राएं परदर्सन कर रही है इस वीडियो पर दिनेज कालुवास नाम के यूजर ने लिखा है आज मुझे बहुत खुशी हुई जब यह वीडियो देखा एक आदिवासी बालिका ने किस प्रकार अपने हक की लडाई जजबा एवं जुनून के साथ अपनी बात को रखी है मुझे लगता है इनकी जैज मांग होगी अगर हम सब मिलकर इनकी आवाज को ताकत दें तो इनको नयाय मिल सकता है क्या बात बोली है नहीं तो सर हमको कलेक्टर बना दो हम बनने के लिए तयार हैं सब की मांगे पूरी कर देंगे सर आदिवासी सेरनी जै जोहार जै आदिवासी फिरोज खान ने लिखा है कि सिच्छा से दूर क्यों रखा जाता है क्योंकि सिच्छा सवाल को जन्म देती है वही कैलास सिंग ने लिखा है उम्र छोटी है तो क्या हुआ आवास तो बुलंद है सिच्छा सेरनी का वो दूद है जिसे जो पिएगा वो ही दालेगा इस वीडियो पर रेसी केस मीना ने लिखा है कि आद इवासी सेरनियों का जोहार तो राजू मीना ने लिखा है कि इन बच्चों की ज़्यादा बड़ी मांग भी नहीं होगी लेकिन सरकारी सिस्टम के आगे सब कुछ बेकार है ब्यूरो रिपोर्ट मद्धिपर्दीश